नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Meena आप सभी का हमारे YouTube channel chart trade में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारी series chart of the week के लिए आज हम एक और stock लेके आए हैं और आज के इस वीडियो के अंदर हम जिस stock के बारे में बात करेंगे उस stock का नाम है nrb bearings। अब देखिए, ये जो वीडियो बनाया जा रहा है, आज की डेट है हमारे पास में 12 दिसंबर 2021 को ये वीडियो बनाया जा रहा है। अगर मैं आज के दिन nrb bearings के stock के भाव की बात करूंगा तो 169 इसका फ्राइडे का क्लोजिंग भाव है। market कैप की बात करेंगे तो 1641 करोड़ रुपए का इसका market कैप है। तो हम चलेंगे सीधा chart पे और देखेंगे nrb bearings का chart हमें कैसा लग रहा है। उससे पहले दोस्तों, अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो, अगर सब्सक्राइब करना चाहते हो तो कर लीजिए भैया चैनल को। फिर TELEGRAM CHANNEL के साथ ज्वाइन होना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहां जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं। और भैया इतनी मेहनत हम कर रहे हैं तो एक इस मेहनत के लिए एक वीडियो को लाइक तो जरूर कर दीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये हमारा वीडियो पहुंच सकता है। अब चलेंगे chart पर, देखेंगे nrb bearings का chart हमें कैसा लग रहा है। तो देखिए दोस्तों, ये nrb bearings का हमारे पास में एक वीकली chart है। अब इस वीकली chart के अंदर हमने ब्लू कलर का एक जोन बना रखा है, ये वाला। ये जो लेवल है वो निकल के आता है हमारे पास में लगभग 150 रुपए का। तो जो 150 रुपए का लेवल है वो nrb bearings के लिए सपोर्ट व रेजिस्टेंस का बहुत ही महत्वपूर्ण लेवल है और बहुत ही अच्छी तरह से काम करता है। अब इस लेवल का देखें तो 2015-16 में देखो तीन बार ये रेजिस्टेंस रहा, इसके बाद ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस रहे। अब जैसे इसने इस रेजिस्टेंस को 2017 में इसने ब्रेक किया है तो रेजिस्टेंस है तो अगली बार क्या करेगा, सपोर्ट का काम करेगा। तो यहाँ पे देख सकते हो लगातार कितना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनके nrb bearings के लिए 2017 से लेके 19 तक आया है। अब इसने 2020 में, ठीक है, यहाँ पे इसको ब्रेक किया 2019 के अंदर। अब जब दोबारा हमारा सपोर्ट ब्रेक हो गया तो रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दो बार इसने लगातार यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया था। अब जाके फाइनली जाके इसने इस रेजिस्टेंस को 150 के आसपास के लेवल को इसने ब्रेक कर दिया है। अब इस chart के अंदर जो सबसे अच्छी चीज जो नजर आ रही है वो नजर आ रही है हमें वॉल्यूम के स्पाइक। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या शानदार इसके अंदर वॉल्यूम आ रही है, जबरदस्त खरीदारी इसके अंदर निचले लेवलों से करी जा रही है। जब भी nrb bearings के अंदर गिरावट आ रही है इसके अंदर प्रत्येक लेवल पे बहुत तेजी से खरीदारी करी जा रही है, जिसके संकेत हमें ये वॉल्यूम के स्पाइक बता रहे हैं। बात करेंगे दोस्तों टारगेट की कि भैया क्या टारगेट हमारा nrb bearings के लिए हो सकता है। तो जो टारगेट आपको इसके अंदर रखना होगा वो टारगेट हम आपके लिए बता देंगे। तो टारगेट इसका जो पिछला हाई था हमारे पास में वो था हमारे पास में लगभग दो सौ पच्चीस रुपए के आसपास का। तो nrb bearings के अंदर जो पहला टारगेट निकल के आएगा वो निकल के आएगा यहाँ से 225 का, जो लगभग आपको 30% के आसपास का रिटर्न आता है। लेकिन एंट्री इस stock के अंदर हमको कहाँ पे लेनी है, इसके लिए हम इस chart को डेली chart पे चलेंगे, वहां पे जाके देखेंगे कि nrb bearings के अंदर हमारी एंट्री कौन से लेवल पर बनती है। अब देखिए दोस्तों, इस chart को हमने डेली chart कर दिया है। इस डेली chart के अंदर फिर से हमने एक ब्लू कलर का जोन बनाया है। ये जोन nrb bearings के लिए फिलहाल के लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है और ये वाला जो लेवल है वो है हमारे पास में एक सौ पिचहत्तर रुपए का। जैसे stock 175 के ऊपर निकल जाएगा आप इस stock के अंदर खरीदारी कर सकते हैं। एक सौ पिचहत्तर रुपए निकलने के बाद में nrb bearings के अंदर एक बहुत ही फास्ट मूवमेंट आएगा। अगर मैं यहाँ पे डेली chart पे chart पैटर्न की बात करूंगा तो यहाँ में एक हमें एक असेंडिंग ट्रायंगल chart पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, जो लो बनते जा रहे हैं और पिछले लो से धीरे-धीरे ऊपर की तरफ बनते हुए जा रहे हैं और ये stock लगभग breakout की कगार के पास में आ चुका है। यहाँ पे देखें तो वॉल्यूम हमारे लगभग ड्राई हो चुके हैं, खत्म हो चुके हैं और जैसे ही 175 के ऊपर stock निकलेगा तो बड़ी वॉल्यूम के साथ में इसके अंदर तेजी आएगी। अब बात करते हैं हम स्टॉप लॉस की। भैया स्टॉप लॉस इस stock के अंदर हमको कहाँ पे रखना है, तो जो स्टॉप लॉस रखना है हमको वो हम देख लेते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो लेवल है हमारा, ठीक है, एक सौ पचास रुपए का, ठीक, ये जो लेवल इसने ब्रेक कर दिया है, जैसे ही stock 175 के ऊपर निकलने के बाद आपकी एंट्री बन जाती, बन जाएगी तो एक सौ पचास रुपए के नीचे का क्लोजिंग बेसिस का आप इसके अंदर स्टॉप लॉस रख सकते हैं, क्योंकि इस लेवल का पहले भी इसने क्या कर रहा था, ये बार-बार ये रेजिस्टेंस रहा, ये रेजिस्टेंस रहा, ये रेजिस्टेंस रहा, इसको ब्रेक करके एक बार इस लेवल को रिटेस्ट भी कर चुका है। इस तरह से एक सौ पचास रुपए का स्टॉप लॉस आपका nrb bearings के अंदर बनता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों हमारा chart of the week वाला वीडियो जरूर आपको पसंद आया होगा, तो एक लाइक कर दीजिए वीडियो के लिए और फिर से अगर नए हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी आप सभी का हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।